Namaskaram, हम पढ़ रहे हैं 10th class biology chapter 8, name HowDoOrganismsReproduce. ये हमारे लेसन की दूसरी वीडियो है। इससे पहले हमने यहाँ तक पढ़ लिया था और अब हम यहाँ से आगे पढ़ेंगे, ठीक है। Do organisms create exact copies of themselves, यानी ये टॉपिक कहता है कि क्या जो ऑर्गेनिज्म होते हैं, जो वो अपने बेबी पैदा करते हैं, क्या उनके बेबीज बिल्कुल उनके जैसे दिखते हैं? क्या वो 100% सेम टू सेम जो बच्चे होते हैं वो पेरेंट्स की कॉपी होते हैं? तो इस, इस टॉपिक में हम ये पढ़ेंगे कि क्या जो बेबीज हैं वो पेरेंट्स के बिल्कुल सेम टू सेम कॉपी होते हैं या थोड़े डिफरेंट होते हैं या बिल्कुल डिफरेंट होते हैं, कैसे होते हैं, ये हम इस टॉपिक में पढ़ेंगे। Organisms look similar because their body designs are similar. कि जो जीव होते हैं वो एक जैसे दिखाई देते हैं। वो एक जैसे इसलिए दिखाई देते हैं क्योंकि उनकी बॉडी का डिजाइन सेम होता है। जैसे इंसान के केस में देख लीजिए आप, सभी के पास दो हाथ होते हैं, दो पैर होते हैं, एक सिर होता है, दो आंखें होती हैं, दो कान होते हैं, एक नाक होता है। यानी कि बेसिक सा डि-, हालांकि शक्ल तो अलग-अलग होती है लेकिन डिजाइन एक होता है, है ना। ऐसा नहीं है कि भी किसी की पूंछ है या किसी का सींग है, है ना, या किसी की जो आंख है वो गर्दन के पीछे है, ऐसा नहीं होता, डिजाइन सेम है। तो इसी तरह दूसरे ऑर्गेनिज्म में देख लीजिए आप, अगर आप पीकॉक देख लीजिए, मोर, तो सब सिमिलर दिखते हैं, सबके पास एक एक बीक है, दो पैर हैं, दो पंख हैं, ऐसे। तो जो ऑर्गेन हाथी देख लीजिए आप, सभी के पास सूंड होती है, है ना, टेल होती है, बड़े-बड़े दो कान होते हैं। तो जो ऑर्गेनिज्म होते हैं वो एक जैसे दिखाई देते हैं, वो इसलिए क्योंकि उनकी बॉडी का डिजाइन भी एक सेम डिजाइन होता है। If body designs are to be similar, the blueprints for these designs should be similar. कि अगर किस, अगर बॉडी का डिजाइन सेम हो ना, तो इसके लिए ये होना, ये इसके लिए जरूरी है कि उनका ब्लूप्रिंट सेम होना चाहिए। यानी इस लाइन में कहता है कि अगर जो ऑर्गेनिज्म है उनका डिजाइन सेम हो, अगर आपको उनका डिजाइन सेम करना है तो इसके लिए ये भी करना पड़ेगा कि आपको उनका ब्लूप्रिंट भी सेम रखना पड़ेगा, है ना। ब्लूप्रिंट, हम वही बात करते हैं ब्लूप्रिंट, कि अगर सभी के पास दो आंखें होंगी, दो एक कान हो, एक, एक नाक होगी, दो कान होंगे, तो वो ब्लूप्रिंट है। कि अगर ब्लूप्रिंट सेम होएगा, ब्लूप्रिंट मतलब डिजाइन की ही बात है एक तरह से, कि ब्लूप्रिंट सेम होएगा, यानी जैसे, जैसे, जैसे कोई बिल्डिंग है, बिल्डिंग का नक्शा अगर सेम है तो उन वो सारी बिल्डिंगें सेम बनती हैं। तो वही बात है कि अगर आप किसी ऑर्गेनिजम्स के जो डिजाइन सेम करना चाहते हो तो उनका ब्लूप्रिंट, उनके नक्शे भी सेम होने चाहिए।
Thus reproduction at its most basic level will involve making copies of the blueprints of body design. कि ये रिप्रोडक्शन जो प्रोसेस है ना, इस रिप्रोडक्शन प्रोसेस में क्या होता है, ब्लू जो बॉडी का डिजाइन होता है उसका जो ब्लूप्रिंट होता है उसकी कॉपी तैयार की जाती है। देखो वापस पढ़ते हैं, रिप्रोडक्शन के अंदर क्या होता है, रिप्रोडक्शन के अंदर एक बेसिक काम होता है, एक, एक मेन काम होता है। वो काम क्या होता है कि जो ऑर्गेनिज्म है उनकी जो बॉडी का डिजाइन के लिए जो ब्लूप्रिंट होता है उस ब्लूप्रिंट की कॉपियां बनाई जाती है। यानी इसमें ये कह रहा है कि मान लो एक चिड़िया है, उससे आगे बेबी चिड़िया पैदा होनी है, तो अब उस चिड़िया का जो बॉडी का डिजाइन है उसका जो ब्लूप्रिंट है वो ब्लूप्रिंट की कॉपी करनी पड़ेगी और वो ब्लूप्रिंट बेबी में भेजना पड़ेगा, तभी तो वो चिड़िया अपनी मदर चिड़िया जैसे दिखेगी। यानी उसके अंदर डिजाइन भेजना पड़ेगा कि आप उ-, उसके अंदर भी एक डिजाइन, मतलब कि हाँ ये डिसाइड करो उसके अंदर भी एक चोंच होएगी, दो पंख होएंगे, दो पैर होएंगे, ऐसे दो आईज होएंगी, वो फ्लाई करेगी, ये सब ये डिजाइन है। मतलब जैसे आप समझो कि, अ, आपको कोई बिल्डिंग दिखी है, वो बिल्डिंग आपको बहुत अच्छी लगी, मान लो आपको किसी का घर दिखाई दिया और आपको भी घर बनाना है और आपको वो घर बहुत पसंद आया, तो आप क्या करोगे, ये तो नहीं भी वो घर ही उठा लोगे, तो आप क्या करोगे, आप उसका डिजाइन मांग लोगे कि हमें इसका डिजाइन दे दो, और अगर आपको डिजाइन मिल गया तो आप भी बिल्कुल सेम टू सेम उसी घर जैसा घर बना लोगे। अगर आपको बता देगा कि नीचे चार रूम हैं, इतने बड़े रूम हैं, यहाँ से एंट्रेंस है, इतनी बड़ी एंट्रेंस है, वॉशरूम इधर है, है ना, ये, तो वो सारी डिज-, अगर आपको डिजाइन मिल गया बिल्डिंग का तो आप वैसे ही बिल्डिंग बना दोगे। तो वही बात है यहाँ पर कि रिप्रोडक्शन में क्या होता है, जो बॉडी का डिजाइन होता है ना उसकी कॉपी की जाती है और वो डिजाइन फिर बच्चों में पास कर दिया जाता है, तो फिर बच्चों का शरीर भी पेरेंट्स जैसा शरीर बन जाता है। यही तो वजह है। अब हाथी के बच्चे हाथी जैसे क्यों दिखते हैं, इसलिए दिखते हैं क्योंकि उसके अंदर भी हाथी वाला डिजाइन पास हो जाता है। शेर के बच्चे शेर जैसे दिखते हैं क्योंकि उनके अंदर शेर का डिजाइन होता है। इंसान के बच्चे इंसान जैसे दिखते हैं क्योंकि इनके अंदर इंसान का डिजाइन होता है। In class 9 we have we learned that the chromosomes in the nucleus of a cell contain information for inheritance of features from parents to next generation in the form of DNA molecules. DNA की यहाँ पर फुल फॉर्म दी हुई है डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक एसिड। तो ये कहता है कि नाइन्थ क्लास में हमने पढ़ा था, हमने सीखा था कि जो सेल होती है, सेल के अंदर जो न्यूक्लियस होता है, न्यूक्लियस के अंदर क्रोमोसोम पाए जाते हैं और क्रोमोसोम के अंदर क्या होता है, क्रोमोसोम के अंदर इंफॉर्मेशन होती है, है ना, इंफॉर्मेशन होती है जो इंफॉर्मेशन माँ बाप से बच्चों में ट्रांसफर की जाती है। और वो इंफॉर्मेशन कैसे ट्रांसफर की जाती है, डीएनए के रूप में। डीएनए क्या होता है, डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक एसिड।
तो इस लाइन में एक बार और पढ़ते हैं। इस लाइन में क्या कहा कि नाइन्थ क्लास में हम ये पढ़कर आए हैं कि जो सारी सेल्स होती हैं, सेल्स के अंदर न्यूक्लियस होता है, न्यूक्लियस के अंदर क्रोमोसोम होता है, क्रोमोसोम के अंदर डीएनए होता है, ठीक है। और डीएनए क्या करता है, ये इसके अंदर जानकारी छिपी होती है, वो जानकारी कि जो माँ, माँ बाप से बच्चों में ट्रांसफर की जाती है। जो हम ब्लू प्रिंट की बात कर रहे थे कि कितनी आंख होएगी, कितने टांग होएगी, कितने कान होएंगे, वो ब्लू प्रिंट यानी वो जानकारी डीएनए में छिपी होती है। और डीएनए किसके अंदर होता है? क्रोमोसोम के अंदर। और क्रोमोसोम किसके अंदर होता है? न्यूक्लियस के अंदर। और न्यूक्लियस किसके अंदर होता है? सेल के अंदर। The DNA in the cell nucleus is the information source for making proteins. अब डीएनए के बारे में थोड़ा सा और बताया है कि डीएनए सेल के अंदर, न्यूक्लियस के अंदर डीएनए होता है जो, ठीक है। डीएनए के अंदर क्या होती है? जानकारी होती है। कि कौन सी जानकारी? प्रोटीन बनाने की जानकारी। वापिस से पढ़ते हैं, डीएनए जो सेल के अंदर होता है, डीएनए के अंदर प्रोटीन बनाने की इंफॉर्मेशन होती है। यानी कि जैसे हमारी जो बॉडी है ना, उसमें बहुत सारा प्रोटीन होता है। अगर पानी निकाल देना अपनी बॉडी के अंदर, वैसे तो पानी ज्यादा होता है, पानी को निकाल दें तो जो बच गया उसके अंदर प्रोटीन ज्यादा होता है। तो जैसे किसी की आंखों का कलर कैसा है, प्रोटीन ही बनाता है। जो मसल्स हैं उसके अंदर प्रोटीन होता है, हमारे नाखून होते हैं उनके अंदर प्रोटीन, बाल होते हैं उनके अंदर प्रोटीन, हम हमारे बॉडी के अंदर बहुत ज्यादा प्रोटीन होता है। और वो प्रोटीन काफी सारे हमारे एंजाइम होते हैं, हार्मोन होते हैं, वो सब के सब क्या हैं, प्रोटीन के बने होते हैं। तो अब ये प्रोटीन कौन सा प्रोटीन बनेगा, किस में बनेगा, ये सारी जानकारी क्या किसके अंदर होती है, डीएनए के अंदर। जैसे किसी आंख, मान लो आंख, आईज का कलर है किसी का, किसी का ब्लू कलर है, किसी की ब्राउन आईज है, किसी की ब्लैक आईज है। तो ये कैरेक्टर कहाँ, एक, एक कैरेक्टर ये गुण है, ये गुण आता है माँ बाप से या दादा दादी से या माँ बाप से। अब ये कर, ये कैरेक्टर, ये गुण कहाँ, कौन, किसके अंदर छिपा होता है, ये डीएनए के अंदर छिपा होता है। अगर डीएनए के अंदर लिखा है कि ब्लू आईज होंगी तो बच्चे की ब्लू आईज होती है। अगर डीएनए के अंदर लिखा है कि ब्लैक आईज होंगी तो बच्चे की ब्लैक आईज होती है। If the information is changed, different proteins will be made. कहता है कि डीएनए के अंदर क्या है, प्रोटीन बनाने की इंफॉर्मेशन होती है। अगर डीएनए के अंदर चेंज हो जाए तो प्रोटीन भी तो अलग बनेंगे, है ना। जैसे किसी अगर बिल्डिंग के नक्शे में खराब खराबी हो जाए तो, तो बिल्डिंग में भी खराबी हो जाएगी। वही बात है कि अगर डीएनए में चेंज आ गया तो उससे प्रोटीन में चेंज आ जाएगा। अगर डीएनए चेंज हो गया तो अलग-अलग प्रोटीन बनेंगे। मान लो किसी के अंदर ब्लैक आईज बननी थी, ब्लैक आईज का डीएनए था, लेकिन डीएनए में चेंज हो गया, चेंज की वजह से क्या हो गया, ब्लू आईज वाला प्रोटीन बन गया, तो उसकी ब्लू आईज बनेंगी, ठीक है। तो अगर किसी के डीएनए में चेंज आ जाए तो उसके कैरेक्टर में चेंज आ जाता है, उसके गुणों में चेंज आ जाता है, उसके आईज, उसके बॉडी के स्ट्रक्चर में चेंज आ जाता है।
Different proteins will eventually lead to altered body designs. कि अगर डीएनए में चेंज आ गया तो प्रोटीन अलग बनेंगे। अब अगर डिफरेंट अलग अलग प्रोटीन बन गए तो उससे क्या होता है, बॉडी डिजाइन अल्टर हो जाता है। अल्टर मतलब बदल जाना। तो कहता है अगर डीएनए बदल गया तो प्रोटीन बदल जाएगा, और प्रोटीन में चेंज आ गया तो बॉडी का डिजाइन में चेंज आ जाता है। जो हमने बात करी थी अभी, आईज का कलर से अलग हो जाएगा, या बॉडी की शेप चेंज हो जाएगी, या हेयर का कलर चेंज हो जाएगा, या नेल्स का कलर चेंज हो जाएगा, ऐसे चेंज आ जाता है। Therefore a basic event in reproduction is the creation of a DNA copy. तो देखिए क्या होता है रिप्रोडक्शन में, क्या होता है, माँ बाप से बच्चों में डीएनए ट्रांसफर होता है। अब डीएनए ट्रांसफर होता है तो या अगर कोई सेल से सेल से सेल बन रही है तो उससे भी क्या है, डीएनए ट्रांसफर होता है एक सेल से दूसरी सेल में। तो अब क्या है कि जब डीएनए ट्रांसफर होना है तो डीएनए की कॉपी तैयार की जाती है। कि रिप्रोडक्शन प्रोसेस में एक जरूरी काम क्या है, डीएनए की कॉपी तैयार की जाती है। डीएनए कॉपी, इसको ऐसे समझो, मान लो एक किसान है और उसके पास एक हजार रुपए हैं। अब उसके दो बच्चे हुए, वो चाहता है कि मैं दोनों बच्चों को ना एक एक हजार रुपए दे दूं। तो वो क्या करेगा, उसके पास एक हजार रुपए हैं, वो क्या करेगा, एक हजार रुपए और कमाएगा, एक हजार से दो हजार बना लेगा, दो हजार रुपए हो गए। अब वो एक हजार एक बच्चे को दे देगा, एक हजार दूसरे बच्चे को दे देगा। तो उसने क्या किया, अपने पैसों की कॉपी बना ली, मतलब एक हजार थे, एक हजार के जैसे एक हजार रुपए और पैदा कर लिए। उसी तरह यहाँ पर है कि रिप्रोडक्शन में क्या होता है, डीएनए की डीएनए ट्रांसफर करना होता है। अब डीएनए ज्यादा चाहिए तो इसलिए डीएनए कॉपी तैयार की जाती है। Cells use chemical reactions to build copies of their DNA. अब डीएनए कहाँ होता है, सेल के अंदर। तो जब सेल डीएनए से डीएनए कॉपी बना रही होती है तो उसमें सेल जो है कई सारी केमिकल रिएक्शन करती है, अलग अलग केमिकल रिएक्शन होती हैं, बड़ी मजेदार केमिकल रिएक्शन होती हैं। This creates two copies of the DNA in a reproducing cell. Reproducing cell मतलब ऐसी कोशिका, ऐसी सेल जो डिवाइड कर रही है, एक से दो बनने बनने जा रही है। तो कहता है कि जब सेल डिवाइड करती है तो उसके अंदर सेल क्या करती है, डीएनए की दो कॉपियां बना लेती है। वैसे ध्यान रखना है, एक सेल में एक डीएनए होता है, लेकिन डिवाइड करने से पहले सेल क्या करती है, अपने डीएनए को डबल कर लेती है, उसको कॉपी बना लेती है ताकि वो होने वाली दो सेल्स को दे सके DNA. And they will need to be separated from each other. तो क्या करता है कि एक सेल जब डिवाइड करना चाहती है तो वो डीएनए की दो कॉपियां बना लेती है और फिर वो दोनों कॉपियां अलग अलग हो जाती हैं, एक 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 अलग सेल में दे, दे, दे देती है, एक दूसरी अलग बेबी सेल में दे देती है। यानी जब एक सेल से दो सेल बनती हैं तो सेल क्या करती है, डीएनए की कॉपी बना लेती है और फिर दो कॉपियां हो जाती हैं, फिर दोनों कॉपियों को वो दो नई सेल्स में ट्रांसफर कर देती है।
However, keeping one copy of DNA in the original cell and simply pushing the other one out would not work. ठीक है, इस लाइन में कहता है कि देखो, कहता है कि जब एक सेल से दूसरी सेल बननी होती है तो उसमें डीएनए भेजना पड़ता है, हमें नया डीएनए भेजना पड़ता है, लेकिन खाली डीएनए से काम नहीं चलता, डीएनए के अलावा भी हमें एक चीज भेजनी पड़ती है। वो अभी दूसरे पेज पे लिखी हुई है उन्होंने, अभी मैं पूरी लाइन पढ़ता हूँ एक बार। Because the copy pushed out would not have any organized cellular structure for maintaining life processes. कि जो डीएनए कॉपी होती है ना, उसमें क्या है, सेलुलर अपरेटस नहीं होता। इस, इस लाइन को क्या है, मैं इस लाइन को कॉपी में समझाता हूँ, ऐसे समझ में नहीं आएगा। देखिए ये एक सेल है, ये एक सेल है, इसके अंदर क्या होता है, डीएनए होता है। मान लो मैं बना रहा हूँ, ऐसे बना रहा हूँ, चलो ठीक है, ये सिंपल सा स्ट्रक्चर बनाया मैंने, इसमें न्यूक्लियस के अंदर होता है, मैंने खोल के दिखा दिया। ये एक डीएनए है। अब इस सेल को क्या करना होता है, दो सेल बनानी होती हैं, दोनों इसी की जितनी बड़ी बड़ी सेल होती हैं ऐसे। तो क्या करती है ये सेल, क्या करती है, अपने डीएनए की दो कॉपी बना लेती है, एक से दो बना लेगी ऐसे, एक हो गया, दो हो गया। अब एक को इसमें भेज देगी, एक को इसमें ट्रांसफर कर देती है, तो एक डीएनए इसमें चला गया, एक डीएनए इसमें चला गया। आया समझ में? तो इसको बोलते हैं कि डीएनए कॉपी कर रहा है। इसको एक नाम भी देते हैं, क्या देते हैं, replication of DNA, replication of DNA, कि यहाँ डीएनए रेप्लिकेट कर रहा है, ठीक है, ये रिप्रोड्यूसिंग सेल है। तो जो लाइन अभी हमें पढ़ी थी ना, उसका मतलब यह है कि जब आप नई सेल बनाते हो ना, तो उसमें आपको खाली डीएनए डीएनए नहीं भेजना, डीएनए के साथ साथ सेल भी तो भेजनी है। तो डीएनए डीएनए भेज दिया, लेकिन सेल के साथ इसमें क्या होता है, सारे ऑर्गेनली होते हैं, cell organelle, mitochondria, Golgi body, और कौन से होते हैं, lysosomes, ribosomes, rough endoplasmic reticulum, ये सारे होते हैं इस तरह mitochondria, Golgi body, rough endoplasmic reticulum, lysosomes, vacuoles, ये सारे के सारे होते हैं जो आप 9th class में 8th class में पढ़कर आए हो सेल ऑर्गेनलीज, वो सारे होते हैं। तो इस लाइन में यही कहा गया है कि जब सेल से सेल बनती है तो आपको डीएनए तो भेजना ही भेजना है, लेकिन खाली डीएनए भेजने से काम नहीं चलेगा, सेल भी भेजनी पड़ेगी, तभी तो वो फंक्शन करेगा पूरा, तो उसको पूरी सेल भी देनी पड़ती है। आया समझ में?
Therefore, DNA copying is accompanied by the creation of an additional cellular apparatus and then the DNA copy is separate, each with its own cellular apparatus. इस लाइन में वही बात एक्सप्लेन की है कि डीएनए कॉपी की जाती है पहले तो जब सेल डिवाइड करती है डीएनए की कॉपी की जाती है। डीएनए कॉपी करने के बाद जो सेल का अपरेटस है उसकी भी कॉपी बनाई जाती है। जैसे मान लो माइटोकॉन्ड्रिया भेजनी है सबके अंदर तो माइटोकॉन्ड्रिया बढ़ाई जाती है, राइबोसोम बढ़ाए जाते हैं, लाइसोसोम बढ़ाए जाते हैं, गोल्जी अपरेटस बनाया जाता है। ये सब बनाने के बाद क्या करते हैं, दोनों डीएनए को अलग-अलग करके उनको अपने अपने सेल अपरेटस में भेज दिया जाता है। तो अलग-अलग डीएनए को, दो डीएनए जो बन गए हैं उनको दो सेल्स में, दो नई सेल्स में या दो सेलुलर अपरेटस में भेज दिया जाता है। Effectively a cell divides to give rise to two cells. और इस तरह क्या होता है, एक सेल विभाजित होकर, डिवाइड होकर के दो नई डॉटर सेल बना देती है। These two cells are of course similar, कि जो दो नई सेल बनी हैं ये, ये दोनों के दोनों क्या सिमिलर होती हैं, एक जैसी होती हैं। But they likely to be absolutely identical, sorry, but are they likely to be absolutely identical. लेकिन यहाँ क्वेश्चन पूछता है, देखो पहले कहता है कि ये दोनों की दोनों जो नई सेल बनी है ये सिमिलर होती है, लेकिन आगे क्वेश्चन प्रश्न पूछते हैं बुक कि क्या ये बिल्कुल सेम होती है, एब्सोल्युटली आइडेंटिकल, क्या ये हंड्रेड परसेंट सेम होती है? तो इसका आंसर है नहीं, थोड़ा सा डिफरेंस आ जाता है। पहले हम बुक की समझते हैं, फिर मैं बताता हूँ कैसे आता है। The answer to this question will depend on how accurately the copying reactions involved occur. कहता है कि इस प्रश्न का जवाब इस बात पर निर्भर करता है कि कॉपी कितनी आसानी से हो रही है। कि देखो सेल से जल, सेल से जब सेल डिवाइड कर रही थी तो क्या हुआ था, डीएनए कॉपी तैयार की गई थी। अब क्या है, कहता है उस डीएनए कॉपी तैयार करने में डिपेंड करता है। अगर वो सेल की सेल की जो कॉपी बनी थी, जो डीएनए से डीएनए कॉपी बनी थी, अगर वो हंड्रेड परसेंट सेम है डीएनए से डीएनए, फिर तो क्या है सेल भी सेम होएँगी। लेकिन अगर मान लो जब डीएनए से डीएनए कॉपी बन रही थी तो कोई छोटी मिस्टेक हो गई, जिससे क्या है डीएनए और डीएनए में थोड़ा सा चेंज आ गया, उससे क्या होगा, नई डॉटर सेल में भी चेंज आ जाता है। इसका प्रश्न, इसका आंसर ऐसे समझो आप कि मान लो आप एक किसी बच्चे से आप एक आंसर को कॉपी कर रहे हो, ठीक है, मान लो आपको इसकी कॉपी से आप उसकी बुक से आप या आपके उसकी, उसके पेजेस से आप उसके आंसर को कॉपी कर रहे हो, तो क्या जल्दी जल्दी आप मान लो कॉपी कर रहे हो आप, तो हो सकता है आप कोई छोटी मिस्टेक कर दो, किसी वर्ड में किसी स्पेलिंग में मिस्टेक कर दो, तो जितना आंसर उसका एक्यूरेट है उतना आंसर आपका नहीं होएगा, थोड़ा चेंज आ जाएगा। तो वही बात यहाँ पर है कि जब डीएनए से डीएनए की कॉपी तैयार की जाती है, अगर वो अच्छे से हंड्रेड परसेंट सेम कॉपी बना रहे हैं तो सेल्स जो हैं वो एब्सोल्युटली आइडेंटिकल होंगी। लेकिन अगर डीएनए से डीएनए बनने में कोई छोटी मिस्टेक हो रही है तो सेल्स की अंदर भी थोड़ा चेंज आ जाता है। और यही आंसर है इसका, no biochemical reaction is absolutely reliable. कि कोई भी हमारे शरीर में जो रिएक्शन होती हैं, ऑर्गेनिज्म में जो रिएक्शन होती हैं, वो हंड्रेड परसेंट परफेक्ट नहीं होती। देखिए दुनिया में वैसे भी कोई भी हंड्रेड परसेंट परफेक्ट नहीं होता। कोई भी आप कोई टीचर देख लीजिए आप, हर टीचर में कोई ना कोई कमी मिलेगी। कोई स्टूडेंट देख लीजिए आप, हर स्टूडेंट में कोई ना कोई कमी होती है। कोई प्लेयर देख लीजिए आप, हर एक प्लेयर में कोई ना कोई कमी होती है। कोई एक्टर देख लीजिए, कोई डॉक्टर देख लीजिए, कोई ड्राइवर देख लीजिए, को, कोई सिक्योरिटी गार्ड देख लीजिए, कोई इंसान देख लीजिए आप, हर एक इंसान में कोई ना कोई कमी होती है। तो वैसे ही यहाँ रिएक्शंस में भी है कि रिएक्शन भी परफेक्ट नहीं होती, उनमें भी छोटी कोई बड़ी मिस्टेक हो जाती है। Therefore, it is only to be expected that the process of copying the DNA will have some variations each time. तो कहते हैं इसलिए क्या होता है, जब डीएनए से डीएनए बनता है तो उसमें भी छोटी-छोटी मिस्टेक होती रहती है, जिससे क्या है वेरिएशन आती रहती है। वेरिएशन मतलब विभिन्नताएं, डिफरेंसेस आते रहते हैं। जब सेल्स डीएनए से डीएनए बना तो छोटी सी मिस्टेक होगी, अब उस डीएनए से आगे डीएनए बना फिर थोड़ी सी मिस्टेक होगी, तो ऐसे छोटी-छोटी मिस्टेक होती रहती हैं, जिससे क्या है विभिन्नताएं आती हैं, वेरिएशन आती हैं। As a result the DNA copies generated will be similar but may not be identical to the original. कि इसका रिजल्ट क्या होता है, जब डीएनए से डीएनए बनता है तो वो सिमिलर होता है लेकिन हंड्रेड परसेंट सेम नहीं होता। Some of these variations might be so drastic that the new DNA copy cannot work with the cellular apparatus it inherits. कहता है कई बार ये जो विभिन्नताएं हैं, ये चेंजेस हैं, इतने बड़े आ जाते हैं। ड्रास्टिक मतलब कोई बड़ा, बहुत बड़ा चेंज आ जाता है, जिससे क्या है कि कई बार जब डीएनए से डीएनए बनता है तो नए डीएनए में बहुत बड़ा चेंज आ जाता है, इतना बड़ा चेंज आ जाता है कि वो नई सेल में फंक्शन ही नहीं कर पाता, वो, वो, वो फंक्शन ही नहीं कर पाता। Such a newborn cell will simply die, और उसमें जो नई सेल बनती है वो मर जाती है। क्या कहा इसने कि कई बार डीएनए से जब नया डीएनए बनता है तो उसमें बहुत बड़ी मिस्टेक हो जाती है। वो बड़ी मिस्टेक इतनी बड़ी होती है कि जो डीएनए बना वो जब नई सेल में जाता है तो वो सेल ही मर जाती है। जैसे कई बार होता है ना, कोई बच्चा है, जिस दिन वो पैदा होता है उसी दिन उसके अंदर कोई बहुत खतरनाक बीमारी होती है और वो बच्चा उस बीमारी के साथ जी नहीं पाता, मर ही जाता है। तो वही बात यहाँ है कि कई बार जो सेल है उसमें इतना बड़ा चेंज आ जाता है कि वो सेल ही मर जाती है।
On the other hand, there could still be many other variations in the DNA copies that would not lead to such a drastic outcome. कि दूसरी तरफ क्या है, काफी बार ऐसा होता है कि जब डीएनए से डीएनए बनता है तो कोई चेंज तो आता है, लेकिन वो चेंज बहुत बड़ा नहीं होता। दस तो उसमें क्या होता है, फिर वो सेल मरती नहीं है, है ना। जैसे कोई बच्चा पैदा हुआ, उसमें कोई छोटी बीमारी है, बहुत बड़ी खतरनाक बीमारी नहीं है, तो बच्चा जी जाता है, फिर मरता नहीं है, उसकी दवाई देकर उसका इलाज कर दिया जाता है। Thus the surviving cells are similar to but subtly different from each other. तो कहता है कि इस तरह जो नई सेल्स बनती हैं, जो मरती नहीं है, लेकिन जिनके अंदर छोटी छोटी मिस्टेक, छोटी छोटी वेरिएशन आ जाती है, छोटे छोटे डिफरेंसेस आ जाते, आ जाते हैं, वो क्या है, सिमिलर होती हैं, एक जैसी होती हैं, लेकिन थोड़ी थोड़ी डिफरेंट भी होती है। Thus, inbuilt, this inbuilt tendency for variation during reproduction is the basis for evolution, as we will discuss in the next chapter. तो देखिए ये क्या होता है, सेल से सेल जब पैदा हो रही हैं तो वेरिएशन आ रही हैं, यानी विभिन्नताएं आ रही हैं, चेंजेस आ रहे हैं, डिफरेंसेस आ रहे हैं। ये डिफरेंसेस क्या हैं, इवोल्यूशन का आधार बनते हैं, इवोल्यूशन की वजह बनते हैं। इवोल्यूशन क्या होता है, जैव विकास, जीवों का विकास। जैसे आपने सुना होगा कि कहते हैं कि इंसान जो है वो बंदरों में से विक-, विकसित होकर आया है। हमारे पूर्वज के पूर्वज के पूर्वज बंदर थे, तो बंदरों में से ही हम इंसान पैदा हुए हैं। तो इस प्रोसेस को बोलते हैं इवोल्यूशन, कि जब इंसान में बदलाव आता है तो उसको बोलते हैं इवोल्यूशन। तो ये बदलाव किसकी वजह से आ रहा है, इस वेरिएशन की वजह से। ये विभिन्नताएं जो आ रही हैं डीएनए से डीएनए में, जो चेंजेस आ रहे हैं, इसी से हम इवोल्व होते हैं। कहता है इसको हम अगले चैप्टर में पढ़ेंगे। ये तो रिप्रोडक्शन वाला चैप्टर है, अगला चैप्टर है उसका नाम शायद है हेरिडिटी एंड इवोल्यूशन, तो उसमें हम इस लेसन, इस टॉपिक को उसमें पढ़ेंगे, ठीक है। तो अब अगला टॉपिक आ जाता है द इम्पोर्टेंस ऑफ वेरिएशन। इस टॉपिक में हम पढ़ेंगे, देखिए द इम्पोर्टेंस ऑफ वेरिएशन, यानी जो वेरिएशन आ रही है, ये जो विभिन्नताओं की हम बात कर रहे हैं कि डीएनए से डीएनए जब कॉपी होती है तो उसमें चेंज आ जाता है, इसका फायदा क्या है, इसकी जरूरत क्या है, इसमें ये पढ़ेंगे। देखिए एक तो फायदा यही, अब अभी हमने पढ़ा इवोल्यूशन होती है, जीवों का विकास होता है। थोड़ा और पढ़ते हैं कि बुक क्या पढ़ाती है। Populations of organisms fill well defined places or niches in the ecosystems using their ability to reproduce. Population क्या होती है? जनसंख्या, कि जो जीव हैं उनकी जो जनसंख्या है, उनके जो ऑर्गेनिजम्स हैं, उनके जो मेंबर्स हैं, वो क्या है, वेल डिफाइंड प्लेसेस, यानी वो एक स्पेशल प्लेसेस में रहते हैं। किसके अंदर? इकोसिस्टम के अंदर।
यानी कि देखिए, जो कुछ जानवर ऐसे हैं जो पेड़ों पे रहते हैं, देखो कुछ जानवर ऐसे हैं जो पहाड़ों पे रहते हैं, कुछ जानवर, कुछ ऑर्गेनिज्म ऐसे हैं जो पानी में रहते हैं, कुछ ऑर्गेनिज्म मिट्टी में रहते हैं, कुछ ऑर्गेनिज्म माइक्रोब होते हैं, कुछ मैक्रो ऑर्गेनिज्म बड़े बड़े होते हैं। वो क्या होते हैं, using their ability to reproduce, यानी कि रिप्रो-, बच्चा पैदा करने की, रिप्रोडक्शन की एबिलिटी का वो वहाँ यूज करते हैं। जैसे मछलियाँ जो हैं वो पानी में बेबीज पैदा कर सकती हैं, तो उनके गुण है ना, उनकी योग्यता है ये, तो इसलिए वो पानी में रहती हैं। और पक्षी क्या हैं, पेड़ पे घोंसला बना के अंडे दे सकते हैं, तो वो वहां रहते हैं। तो इस तरह अपनी जो धरती है उस पे करोड़ों लाखों अरबों जो ऑर्गेनिज्म है वो कैसे अलग-अलग जगह पर रहते हैं अपने स्पेशल स्पेशल। कोई मिट्टी में रहता है, कोई पानी में रहता है, कोई पेड़ पे रहता है, कोई मिट्टी के अंदर भी बिल बनाकर बरों में रहता है। The consistency of DNA copying under, uh, during reproduction is important for the maintenance of body design features that allow the organism to use that particular niche. कि डीएनए से डीएनए बनने की जो योग्यता है, जो ये, अ, निरंतरता है, कंसिस्टेंसी, जो लगातार डीएनए से डीएनए बनता रहता है, उससे क्या होता है, डिजाइन बन, डिजाइन बन रहता है ऑर्गेनिजम्स का, ठीक है, जिससे क्या है वो ऑर्गेनिज्म अपने उस पर्टिकुलर निच, उस पर्टिकुलर जगह में रह सकते हैं। जैसे इसको ऐसे समझो, जैसे मछलियां हैं, मछलियां क्या करती हैं, उनमें गिल्स होते हैं, वो गिल्स से सांस लेती हैं, पानी मुंह में लेके जाती हैं और पानी के अंदर जो ऑक्सीजन घुली होती है उसको वो ब्लड में ले जाती हैं, उससे जीवित रहती हैं। अब ये क्या है, ये बात उनके डीएनए में छिपी हुई है कि हर एक मछली के अंदर गिल्स बनने चाहिए, उनमें फेफड़े लंग्स नहीं होते, गिल्स होते हैं। तो इस बा-, इस लाइन में ये कहा गया है कि जब डीएनए से डीएनए बनता है तो उससे क्या है, बॉडी डिजाइन मिलता रहता है सारे ऑर्गेनिजम्स को, जिससे वो अपनी उस जगह में रह सकते हैं। मान लो, अगर मान लो एक पेरेंट मछली है, उससे बेबी पैदा हुआ, उस बेबी में क्या है, डीएनए से जो है, अ, गिल्स नहीं गए उसके अंदर, अब उसमें गिल्स नहीं बनेंगे, गिल्स नहीं बनेंगे तो क्या है, वो मछली रह ही नहीं पाएगी पानी में, वो मर जाएगी। तो इस लाइन में ये कहा गया है कि डीएनए से जो डीएनए की बनने की जो कंसिस्टेंसी है, निरंतरता है, इससे फायदा क्या होता है, सब ऑर्गेनिज्म को उनका डिजाइन मिलता रहता है, जिससे वो उस जगह में रह सकते हैं, वो जहां रह रहे हैं। Reproduction is therefore linked to the stability of populations of species. इस तरह रिप्रोडक्शन किससे, अ, जुड़ा हुआ है कि कोई जो प्रजाति है, किसी जन प्रजाति की जो जनसंख्या है, जो कोई प्रजाति का ग्रुप है, वो कितना स्टेबली रह पा रहा है, है ना। देखो, अगर पानी में मछलियां रिप्रोडक्शन करती रही तो आने वाले टाइम में भी क्या है, वहां मछलियां बुरी मिलेंगी। अगर मछलियां रिप्रोडक्शन नहीं कर पाई, नए बच्चे पैदा नहीं कर पाई, तो मछलियां धीरे धीरे खत्म हो जाएंगी उस पानी से, ठीक है। तो वही बात, ये बात सभी जानवरों पे लागू होती है, यही चीज इसमें यहाँ समझाई गई है।
However, niches can change because of reasons beyond the control of the organism. कि कहता है कि जो नीच है, जो कहीं ऑर्गेनिज्म, जो कोई स्थान है जहां पर कोई ऑर्गेनिज्म रहता है, उनके उसके अंदर ना चेंज आ सकता है, और वो चेंज क्या है, ऑर्गेनिज्म के बस के बाहर होता है। इस है ना, जैसे इस समझो, अब हम धरती पे रहते हैं, मतलब मान लो धरती पे क्या हुआ, आ, कोई बाहर से उल्का पिंड मीटियोराइट आ गया, कोई बड़ा सा पत्थर टकरा गया धरती पर, जिससे क्या हुआ, बड़ा बड़े भूकंप आए और सब सब क्या जानवर मर जाएंगे, मिट्टी में दब के मर जाएंगे। तो ये क्या है, चेंज आ गया उनके नीचे में, उनके घर में जो है चेंज आ गया जहां वो रहते थे, और ये चेंज क्या है, उनके बस के बाहर है। मान लो कहीं बिजली गिर जाए, बिजली गिर जाए तो क्या है, वो पेड़ जो जल जाएगा, वो जानवर मर जाएगा। तो ये क्या है, उसके बस में नहीं है। तो इस लाइन में ये कहा गया है कि ऑर्गेनिज्म जहाँ रहते हैं वहां पर कोई बहुत बड़ा बदलाव हो सकता है, और वो बदलाव क्या है, उनके बस के बाहर भी हो सकता है। जैसे temperatures on earth can go up और डाउन, कि जैसे कि धरती पे हम रह रहे हैं, टेम्परेचर ज़्यादा भी हो सकता है, कम भी हो सकता है। अगर टेम्परेचर ज़्यादा हो जाए तो भी मर जाएंगे, अगर टेम्परेचर बहुत कम हो जाए तो भी मर जाएंगे, और ये हमारे बस के बाहर की बात है। वाटर लेवल्स कैन वेरी, है ना, पानी का लेवल जो है वो अगर पानी ज़्यादा हो सकता है, बाढ़ आ गई तो भी समस्या, पानी आया ही नहीं, सूखा पड़ गया तो भी समस्या। और there could be meteorite hits. Meteorite किसको बोलते हैं, उल्का पिंड, कि जो आकाश से कोई बहुत बड़ा पत्थर आ जाए अंतरिक्ष से और वह धरती पर टकराए, तो इस तरह अगर कोई पत्थर गिर गया वो भी हमारे बस के बाहर है, उससे भी परेशानी होगी, उससे भी मारे जा सकते हैं सब ऑर्गेनिज्म। तो think of a few examples, ये कुछ एग्जाम्पल थे जिनकी, जिससे क्या है, हम जहाँ रहते हैं वहाँ पर कोई ना कोई बदलाव आ सकता है, और ये सारे जो चेंज हैं, ये जो सारे जो वजह हैं, ये हमारे बस के बाहर है। हम पत्थर को कैसे रोकेंगे, वो अपनी मर्जी से आता रहता है। If a population of reproducing organisms were suited to a particular niche and if the niche were drastically altered, the population could be wiped out. कहता है अगर मान लो किसी जगह पर ऑर्गेनिज्म रहते थे, ठीक है, वो मजे से रहते थे, लेकिन वहां पर क्या हुआ, कोई कोई बहुत बड़ा चेंज आ गया उसके जगह के, उस जगह पर कोई चेंज आ गया तो क्या होगा, वो जो वहां पर जो ऑर्गेनिज्म रह रहे थे उनका जीना मुश्किल हो गया और वो क्या हो गए, वाइप्ड आउट, यानी वो पूरे तबाह हो जाएंगे, वो खत्म ही हो जाएंगे वहां से। जैसे डायनासोर है ना, आज है नहीं धरती पे डायनासोर, डोडो है, डोडो आज धरती पे नहीं है। तो क्या इसी तरह अगर कोई बहुत बड़ा चेंज आ गया, सपोज अभी यहाँ का टेम्परेचर सौ हंड्रेड डिग्री सेल्सियस हो जाए तो हम सारे इंसान मर जाएंगे, क्योंकि हम इतने टेम्परेचर पर नहीं रह सकते। तो वो बात समझाई गई है।
However, if some variations were to be present in a few individuals in these populations, there would be some chance for them to survive. लेकिन कहता है कि अगर उन लोगों के अंदर किसी ऑर्गेनिज्म में कोई चेंज हुआ, पॉपुलेशन में कोई चेंज हुआ, वेरिएशन हुई, और वो वेरिएशन उसको उस खतरनाक कंडीशन में भी सर्वाइव करने में मदद कर रही है, तो वो जी जाएंगे। आए नहीं समझ में? अभी आएगा समझ में, आगे इस एग्जाम्पल से समझ में आ जाएगा। Thus, if there were a population of bacteria living in a temperate waters, कहता है कि एक एग्जाम्पल से समझाता है इस बात को कि पानी है, पानी में ना बैक्टीरिया रहते थे। If the bacteria, if the water temperature were to be increased by global warming, most of these bacteria would die. अब क्या हुआ, ग्लोबल वार्मिंग की वजह से उस पानी का तापमान बढ़ गया, जिससे क्या हुआ, ज्यादातर जो बैक्टीरिया है वो तापमान को सह नहीं पाए और वो सारे के सारे मर गए। But a few variants resistant to heat would survive and grow further. लेकिन कुछ ऐसे बैक्टीरिया थे जिनमें चेंज आ रहा था, जिनके डीएनए में, ठीक है, इवोल्यूशन हो रही थी, डीएनए में चेंज आ रहा था, वो क्या कर गए, उस हानिकारक तापमान को, उस हाई टेम्परेचर को भी सह गए और वो मरे नहीं, और क्या हो गए, वो वो उस पानी में सर्वाइव कर गए। Variation is thus useful for the survival of species over time. तो यानी लास्ट में बताता है कि जो वेरिएशन आती है डीएनए से डीएनए में, जो वेरिएशन आ रही है, एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन में जो चेंज आता है, ये जन, ये क्या है, ये स्पीसीज के लिए, प्रजाति के लिए लाभदायक है, उनको सर्वाइव करने में, उनको जीवन जीने में ये उनके लिए लाभदायक है। आया समझ में? ये बैक्टीरिया वाला एग्जाम्पल नहीं समझ में आया होगा आपको, मैं अभी पेज पर इसको समझाता हूँ। देखिए, मान लो ये तालाब है और इस तालाब में ये पानी है, ठीक है, पॉन्ड है। जो ये बैक्टीरिया वाला एग्जाम्पल था लास्ट में, इसको मैं समझा रहा हूँ। ये पॉन्ड है, मान लो इसमें ए नाम के बैक्टीरिया रहते थे, ए ए, ठीक है, ऐसे। लेकिन हम क्या करते हैं, देखते हैं ना, जब बैक्टीरिया से नया बैक्टीरिया बनता है तो उसमें कोई चेंज आ जाता है, तो कुछ बैक्टीरिया में चेंज आ गया, और वो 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 कौन से हैं बैक्टीरिया, वो है मान लो ए डैश, मान लो ये है, कुछ बैक्टीरिया में चेंज आ गया ए डैश, तो इसमें थोड़े से नए बैक्टीरिया पैदा हो गए ए डैश, डीएनए से डीएनए में चेंज आ गया था। अब क्या हुआ, ये सारे बैक्टीरिया मान लो रह रहे थे, लेकिन क्या हुआ, टेम्परेचर बढ़ गया, तापमान बढ़ गया। टेम्परेचर बढ़ने पे क्या किया, ये वाले बैक्टीरिया जो पहले बैक्टीरिया थे, जो ज्यादा थे, जो कई सालों से रह रहे थे, ये इस टेम्परेचर को सह नहीं पाए और ये सारे क्या हो गए, किल हो गए, सब मर गए।
लेकिन जो ये ए डैश बैक्टीरिया थे जिनमें थोड़ा चेंज था, ये ये उस हाई टेम्परेचर को सर्वाइव कर गए मान लो। अब ये क्या है, ये जी जाएंगे और फ्यूचर में क्या होगा, ये ए वाले बैक्टीरिया के तो बच्चे ही नहीं होंगे, ये तो बिल्कुल वाइप्ड आउट, खत्म हो जाएगी इनकी जनसंख्या। लेकिन ये अपने बच्चे पैदा करेंगे तो आने वाले टाइम में क्या है, धीरे धीरे ए डैश वाले बैक्टीरिया पैदा होने लगेंगे इसमें, और फिर सारे तालाब में क्या है, ए डैश वाले बैक्टीरिया तालाब में भर जाएंगे। तो इस तरह क्या है, इस वेरिएशन ने इन बैक्टीरिया को सर्वाइव करने में मदद की है। आया समझ में? तो ये था हमारा टॉपिक। तो ये था हमारा आज का टॉपिक। आप इस टॉपिक को जितना भी हमने पढ़ा है यहाँ तक आप अपनी एनसीईआरटी बुक से जरूर पढ़िएगा। मिलेंगे अगली वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए stay healthy, study joyfully and Namaskaram.